दोस्तों आईपीएल 2023 का इकतीसवां मैच पंजाब और मुंबई टीम के बीच में खेला जाएगा, जो कि मुंबई के होम ग्राउंड में होने वाला है, वानखेड़े स्टेडियम में। तो वैसे अगर आप उनचास रुपए की टीम बनाने की सोच रहे हो और आप सोच रहे हो कि यार मैं इस मैच में ग्रैंड लीग में टीम बनाऊं और दो करोड़ रुपए जीतूं, तो वैसे अगर आप अंधी टीम बनाते हो तो हो सकता है आपकी टीम ना आए, क्योंकि यार ये गेम ऑफ स्किल है, गेम ऑफ लक नहीं है। आपको क्या करना है दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। मैं आपको एक एक प्लेयर के बारे में बताने वाला हूं कि ये प्लेयर फ्लॉप होगा और ये प्लेयर चलेगा। दोस्तों बड़े बड़े ऐसे प्लेयर हैं जो आज इस मुकाबले में बिल्कुल फ्लॉप होंगे और दोस्तों आप उनको अपनी टीम में जरूर लोगे। मगर दोस्तों अगर आपने वीडियो देख लिया तो आप उनको सीधा ड्रॉप कर दोगे और आप ग्रैंड लीग में अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आप दो करोड़ रुपए बहुत आसानी से विन कर जाओगे। दोस्तों सारी बातें जानने के लिए इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है इस मुकाबले में। दोस्तों पिच रिपोर्ट बहुत महत्वपूर्ण होती है, उसी हिसाब से अगर आप टीम बनाओगे तो आपके चांस नब्बे परसेंट बढ़ जाते हैं कि आपकी जो ग्रैंड लीग है वो आप विन कर जाओ, यानी कि आप रैंक वन आ जाओ डेढ़ करोड़ लोगों में से। डेढ़ करोड़ लोगों को हराना यार बहुत बड़ी बात होती है, आपको उनसे थोड़ा सा अलग सोचना पड़ेगा तब आप जीत पाओगे। दोस्तों ये पिच है वानखेड़े की, वो दोस्तों स्पिन गेंदबाज को थोड़ी सी मदद करती है, बाकी टोटली यहाँ पे जो विकेट मिलेंगे वो मिलेंगे पेसर गेंदबाज को और बल्लेबाजों को यहाँ पे बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है और बाउंड्री काफ़ी छोटी है, चौके छक्के ज़्यादा लगने वाले हैं। तो ऐसे हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं टीम बनाना और पहले हम बात करते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन से। विकेट कीपर में दोस्तों आपको यहाँ पे दो खिलाड़ी नजर आएंगे, एक यहाँ पे खिलाड़ी है ईशान किशन और एक खिलाड़ी है जीतेश शर्मा। दोस्तों बहुत से लोग क्या करेंगे यहाँ पे केवल ईशान किशन के साथ जाएंगे और जीतेश शर्मा को यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे, मगर दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है। आपको दोस्तों यहाँ पे जीतेश शर्मा को ड्रॉप नहीं करना है, क्योंकि मुंबई की जो गेंदबाजी है वो यहाँ पे पंजाब को ऑल आउट करेगी और ऑल आउट करेगी तो जीतेश शर्मा का नंबर पक्का आएगा। और दोस्तों टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, रन पक्का बनाएगा, तीस से चालीस रन के बीच में बहुत ईजिली बना सकता है, इसीलिए आपको इसको ड्रॉप नहीं करना है। और विकेट कीपिंग भी यही करता है, वहां से भी कैचिंग के पॉइंट मिलने वाले हैं। तो ऐसा आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इन दोनों खिलाड़ियों को लेना है, जीतेश शर्मा और दोस्तों ईशान किशन। तो चलिए फटाफट से हम दोस्तों यहाँ पे दोनों खिलाड़ियों को अपनी टीम में पिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हम बल्लेबाजी वाले सेक्शन की। दोस्तों पहले मैंने आपको ईशान किशन के बारे में बताया नहीं, थोड़ा सा बता देता हूँ। ईशान किशन है ना, पंजाब के खिलाफ खेलना काफी पसंद करता है और इस वाले ग्राउंड पे तो यार बहुत टॉप बल्लेबाज है ईशान किशन, ठीक है। तो आपको ईशान किशन को जरूर लेना है। दोस्तों बल्लेबाजी की बात करें तो बल्लेबाजी में यहाँ पे आपको बहुत से बल्लेबाज यहाँ पे दिख जाएंगे, तगड़े तगड़े बल्लेबाज हैं, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, टिम डेविड और ऊपर शिखर धवन। तो ऐसा आपको किन किन बल्लेबाज को यहाँ पे लेके चलना है दोस्तों, आपको यहाँ पे लेके चलना है सबसे पहले तो शिखर धवन को लेना है, क्योंकि दोस्तों शिखर धवन किसी भी मैदान पे, किसी भी ग्राउंड पे, किसी भी कंडीशन में रन पक्का बनाएगा, चाहे पंजाब पहले बैटिंग करे या फिर दोस्तों पंजाब पहले बॉलिंग करे, पक्का रन बनाने वाला है शिखर धवन। तो आपको शिखर धवन को अपनी टीम में जरूर दोस्तों यहाँ पे पिक कर लेना है। तो चलिए फटाफट दोस्तों मैं शिखर धवन को पिक कर लेता हूँ अपनी टीम में। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पिक करना है रोहित शर्मा को। दोस्तों रोहित शर्मा को क्यों करना है? क्योंकि रोहित शर्मा का मुंबई का रहने वाला है रोहित शर्मा, और दोस्तों मुंबई का एक होम ग्राउंड है वानखेड़े स्टेडियम और मुंबई की टीम का है। तो गाइस रोहित शर्मा यहाँ पे पक्का चलता है और सबसे ज़्यादा रन टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा ने इसी ग्राउंड पे ठोक रखे हैं वानखेड़े पे। इसीलिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रोहित शर्मा को भी पिक करके चलना है। और दोस्तों बहुत से लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सूर्य कुमार यादव को लेकर के आएंगे, मगर दोस्तों आपको सूर्य कुमार यादव को यहाँ पे नहीं पिक करना है अपनी टीम में। आप सूर्य कुमार यादव को बहुत ही ईजिली यहाँ से ड्रॉप कर सकते हो। तो मैं अपनी टीम से यहाँ से सूर्य कुमार यादव को आज के इस मुकाबले में ड्रॉप करने वाला हूँ, क्योंकि उधर से रबाड़ा इसको आउट कर देगा और रबाड़ा दोस्तों इसका काल है सूर्य कुमार यादव का, क्योंकि काफ़ी बार आउट कर चुका है रबाड़ा सूर्य कुमार यादव को। इसके बाद दोस्तों आपको लेके चलना है तिलक वर्मा को। तिलक वर्मा दोस्तों चार पांच नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए आएगा और काफ़ी स्ट्रांग बैट्समैन है, चौके छक्के बहुत जल्दी लगाता है, छोटा वाला ग्राउंड होने वाला है, तो आपको तिलक वर्मा को जरूर लेके चलना है। और दोस्तों पंजाब की टीम के खिलाफ यह बल्लेबाज खेलना भी पसंद करता है, तो आपको तिलक वर्मा को जरूर पिक करके चलना है आज के इस मुकाबले में। तो गाइस हमारा जो विकेट कीपर वाला सेक्शन था वो क्लियर हो चुका है, बल्लेबाजी वाला सेक्शन यहाँ पे हमारा क्लियर हो चुका है। अब बात करते हैं ऑलराउंडर वाले सेक्शन की। तो गाइस ऑलराउंडर में यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑलराउंडर नजर आएंगे और काफ़ी अच्छे अच्छे ऑलराउंडर हैं, जैसे कि लिविंगस्टोन, यहाँ पे आप देख सकते हो Livingstone, Sam Curran, Cameron Green, Sikandar Raza और ये शौकीन। तो गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे किन को लेना है चलिए आपको बता देता हूँ। आप दोस्तों यहाँ पे पिक कर सकते हो सबसे पहले तो सेम करन को, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे फास्ट गेंदबाज को थोड़ी सी मदद रहेगी और अगर एक विकेट मिल गई और बल्लेबाजी में पंद्रह बीस रन बना दिए तो ये डीटी का हिस्सा पक्का बनेगा। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ आपको सेम करन को जरूर लेना है। और मुंबई के खिलाफ दोस्तों ये गेंदबाजी करेगा तो एक आध विकेट पक्का लेने वाला है और उस वाले ग्राउंड पे वानखेड़े पे इसको खेलना भी काफ़ी पसंद है। और गाइस यहाँ पे बहुत से लोग कैमरन ग्रीन के साथ जाएंगे, मगर दोस्तों आपको कैमरन ग्रीन के साथ नहीं जाना है। इस वाले ग्राउंड पे बहुत बेकार परफॉर्मेंस है कैमरन ग्रीन का, इसीलिए मैं आपसे स्टार्टिंग बोल दिया था कि बहुत से लोग बड़े बड़े प्लेयरों को लेके आएंगे मगर आपको ड्रॉप करके चलना है। तो गाइस हम अपनी टीम से यहाँ से ड्रॉप करके चलेंगे किसको, कैमरन ग्रीन को हम यहाँ दोस्तों यहाँ पे नहीं लेंगे। तो गाइस आपको भी यहाँ पे कैमरन ग्रीन को नहीं लेना है।
उसके बाद दोस्तों हम किसको लेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे लेने वाले हैं सिकंदर रजा को। तो ऐसे सिकंदर रजा को मैंने यहाँ पे लिया है क्योंकि सिकंदर रजा गेंदबाजी करेगा, एक आध विकेट मिल गई तो ठीक, वरना बल्लेबाजी में काफ़ी कमाल करने वाला है। तो ऐसे सिकंदर रजा को हम यहाँ पे पक्का लेने वाले हैं। अब दोस्तों यहाँ पे रहा लिविंगस्टोन, तो लिविंगस्टोन का जो फॉर्म है वो दोस्तों बहुत गंदा फॉर्म चल रहा है और बहुत खराब खेलता है यार मुंबई इंडियंस टीम के खिलाफ तो ये, और कैच उठा करके आउट हो जाता है बहुत जल्दी, आते आउट हो जाता है। और गाइस अब बात कर लेते हैं चलिए यहाँ पे बॉलिंग वाले सेक्शन की, कि बॉलिंग में हमको किस किस को यहाँ पे पिक करके चलना है। तो गाइस बहुत से लोग यहाँ पे अर्शदीप सिंह को लेकर के आएंगे, मगर दोस्तों अर्शदीप सिंह को आप तुरंत ड्रॉप कर दीजिए। अर्शदीप सिंह को आज के इस मुकाबले में आपको नहीं लेना है, अर्शदीप सिंह का कोई काम नहीं है, तो आपको अर्शदीप सिंह को ड्रॉप करके चलना है। और आपको किसको ड्रॉप करना है, हरप्रीत बरार को आपको यहाँ पे ड्रॉप करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको किसको ड्रॉप करना है आगे बताऊंगा, चलिए ठीक है। मगर दोस्तों आपको अपनी टीम में किसको लेना है, पीयूष चावला को पक्का ले लेना है फटाफट से। पहले तो पीयूष चावला पंजाब के खिलाफ खेलना पसंद करता है, भले ही दोस्तों यहाँ पे स्पिनर को मदद नहीं है, मगर पीयूष चावला विकेट टेकर गेंदबाज है, एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, एक आधी विकेट पक्का चटकाएगा और अगर किस्मत ने साथ दिया तो दो विकेट यहाँ पे लेने वाला है पीयूष चावला। और दोस्तों मेरे यहाँ पे जो ट्रंप प्लेयर आज के इस मैच में होने वाले हैं वो होने वाले हैं जेसन बेरनड्रॉफ और रायली मेरेडिथ। दोस्तों ये दोनों गेंदबाज मिलकर के पूरी टीम को आउट करने वाले हैं पंजाब की टीम को, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो वानखेड़े मैदान है इसमें ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है इनको खेलने का, मगर दोस्तों क्वालिटी गेंदबाज हैं, पेसर गेंदबाज हैं, इंटरनेशनल मुकाबले खेलते हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस है और विकेट टेकर गेंदबाज है मेन चीज़ बस। इसीलिए दोस्तों मैं इनको कप्तान उपकप्तान भी करूंगा आज के इस मुकाबले में। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक गेंदबाज लेना है पंजाब का, आप चाहो तो नाथन एलिस के साथ जा सकते हो, आप चाहो तो रवाड़ा के साथ जा सकते हो, आप दोस्तों किसी के भी साथ जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मगर दोस्तों आप चाहो यहाँ पे दोस्तों चाहो तो नाथन एलिस को ड्रॉप कर सकते हो और आप रवाड़ा के साथ जा सकते हो, क्योंकि दोस्तों रवाड़ा ज़्यादा विकेट टेकर गेंदबाज है। तो ऐस ये हमारी टीम बन करके हो चुकी है बिल्कुल रेडी। चलिए दोस्तों बात करते हैं सीबीसी की, यानी कि कप्तान उपकप्तान आज के इस मुकाबले में कौन बनने वाला है। तो ऐसे बहुत से लोग यहाँ पे ईशान किशन को कप्तान करेंगे, मगर दोस्तों आपको नहीं करना है। कप्तान आप कर सकते हो शिखर धवन को, ठीक है। आप दोस्तों शिखर धवन को कप्तान कर सकते हो, उसके बाद आप कप्तान कर सकते हो जेसन बेरनड्रॉफ को और रायली मेरेडिथ को। दोस्तों ये तीन यहाँ पे दोस्तों तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो कप्तान बनने के लायक हैं। उसके बाद दोस्तों बात कर रहे हैं उपकप्तान की, तो आप उपकप्तान कर सकते हो यहाँ पे सिकंदर रजा और सेम करन और तिलक वर्मा या फिर ईशान किशन। दोस्तों ईशान किशन को मत करना यार, आप दोस्तों यहाँ पे तिलक वर्मा को कर देना, क्योंकि Tilak Varma hard hitter batsman है और काफ़ी जल्दी बहुत कम गेंदों में बहुत ज़्यादा रन ठोक के चला जाता है। और दोस्तों ये मेरी इनिशियल टीम है, मैं अपनी इनिशियल टीम में यहाँ पे कप्तान बना देता हूँ रायली मेरेडिथ को और उपकप्तान मैं यहाँ पे कर देता हूँ सेम करन, या फिर दोस्तों शिखर धवन को कर दे, चलो ठीक है। तो मेरा शिखर धवन उपकप्तान है और कप्तान मेरा रायली मेरेडिथ है। तो गाइस ये हमारी टीम में आपको दिख रही होगी। मैंने यहाँ पे विकेट कीपर में लिया ईशान किशन को, जीतेश शर्मा को। बल्लेबाजी मैंने तीन बल्लेबाज लिए हैं, पंजाब का कप्तान है शिखर धवन और मुंबई कप्तान है रोहित शर्मा और तिलक वर्मा है। और यहाँ पे पंजाब के दोनों मैंने ऑलराउंडर ले लिए हैं, ठीक है। गेंदबाजी मैंने रबाडा लिया है पंजाब का और बाकी के तीनों यहाँ पे मुंबई के ले लिए हैं, एक तो पीयूष चावला, जेसन बेहरेनडॉर्फ और रायली मेरेडिथ। तो ऐसे ये मेरी इनिशियल टीम है। आप चाहते हो मेरी टीम से खेलना तो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके फटाफट से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों जैसे ही टॉस होगा, टॉस के बाद वहां पे मैं अपनी ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम देता हूं, तो आप जा करके टेलीग्राम को ज्वाइन पक्का से कर लीजिए। और दोस्तों हाँ, आप अगर स्मॉल लीग में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो, दस पाँच रुपये लगा करके, सौ रुपये लगा करके, दो सौ रुपये अर्न करना चाहते हो स्मॉल लीग लगा करके, तो ऐस आप खेलिए Vision 11 एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फटाफट डाउनलोड कर लीजिए और वहां पे इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो और आपको वीडियो लगाओ यार, बहुत वैल्यू आपने दिया है इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एक लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। फिलहाल इस वीडियो में इतना था, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और आगे भी देखते रहिए mr bhandari.